तुम तो धोके बाज हो, वादा कर रखे भूल जाते हो, रोज रोज मोधी जी तुम ऐसा करोगे, जन्त जो रूट गई तो हाथ मलोगे, अरे तुम तो धोके बाज हो, वादा कर रखे भाग जाते हो, इनको सत्ता से बाहर करना है कि नहीं करना घ्रमंटी हो गए हैं लोग, कोई नहीं मिलेगा, मोधी जी ने कोई नोकरी नहीं दी, मोधी जी मिलते तो प्रियंका चोपरा से मिलेंगे, किसानों से नहीं मिलेंगे, पिंजरे में तो शेर ही को कैद किया जाता है, सब लोग शेर है आप लोगों ने ताकत दिया है बीजेपी जोट बोलने वाले लोग है यह लोग यूडिया को भी चीनी बना देते हैं यह लोग गोबर को भी हलवा दे करके पड़ोज देते हैं जिस तरह से आंधी के तरह आये थे उसी तरह तुफान के तरह चले जाएंगे जो लोग नारा लगाते हैं अपकी बार चार सो पार उनका मुँ है कुछ भी बोलेंगे लेकिन एक बात तै है जनता ही मालिक है आप तालिक हैं और आपको तैक करना है कि देश के साशन में कौन बैठेरेगा काम करेगा आज यहां डिली की जनता से पूछना चाहते हैं वो लोग नारा लगा रहे हैं तार्गेट फिक्स कर रहे हैं अपकी बार चार सो पार ऐसा लग रहा है कि पहले से ही इवियम सेटिंग हो चुका है यह लोग फिर भी आप लोग उसे पूछना चाहते हैं कि आप लोग यह लोग जो नारा लगा रहे हैं क्या वो सच होगा या वो सत्ता से बेदखल करिएगा हाथ उठा के बताएए इनको सत्ता से बाहर करणा है कि ने करणा है आज हम सब लोग देख रहे हैं कि देश में आगोशित एमर्जनसी लागू हो चुकी है देश में सत्ता में जो लोग बैटे हैं ताना शार रवया अपनाने का काम कर रहे हैं घमंदी हो गए हैं लोग और आज हम लोग किसी को गाली देने नहीं आरें लेकिन जो आख से देख रहे हैं वो बताने आरे हैं जो महसूस कर रहे हैं वो बताने आरे हैं सत्ता में लोग जो बैठे हैं, विपक्ष का धर्म बनता है, कर्तव बनता है, क्यों से हम लोग सवाल करें. आज मेरा मनना हैं कि देश में सबसे बड़ा अगर दुश्मन है तो बेरुजगारी है, महंगाई है, गरीबी है, आज यहां लोग हैं, नौजवान हैं, नौजवानों से पूछना चाहते हैं, बताओ, कितने नौजवान यहां जो हैं, मोदी जी ने नोकरी दिया, हाट उठा के बताइए, कोई नहीं मिलेगा, मोदी जी ने कोई नोकरी नहीं दी, सब कुछ जो है, प्राइविटाइज कर दिया, और हम लोगों ने बिहार में, लग लगों आप पनेशान हैं, लेकिन किसानों से मोदी जी को मिलने का समय नहीं है, मोदी जी मिलते तो प्रीयंका Č्योपणा से मिलेंगे, किसानों से नहीं मिलेंगे, अक्षे कुमार को इंटिविव देते थे पिछने चुरा में, ऐस बार बेल घिलिएच को बुलाकर के इंटर्विव देने का काम कर रहे हैं लेकिन किसानों की समस्या कैसे हलोगी यह नहीं बता रहे हैं किसानों से उन्होंने पिछले चुना में वादा किया था कि उनका आये दुगना करेंगे आज किसानों पर मोदी जी ने तलवार चलाने का काम किया है जो हमारे अंदाता है इसलिए आप सब लोग जब लोग हम लोग जब अवाज उठाते हैं तब तब मोदी जी और उनकी जो सेल है पार्टी की उस पार्टी का सेल में कौन है एडी है सी बी आई है इंकम टैक्स है लालू जी को तो कई बार सताया गया मेरे उपर मुकदमा किया गया मेरी माँ पर मेरी बेहनों पर मेरे जीजाओं पर मेरे फिता के जितरे संबंदी थे सब पर केश मुकदमा किया अभी बिहार चले जाहिए कई हमारे नेताओं पर छापे मारी चल रही है कई जगा इती का रेप चल रहा है आई टी का रेप चल रहा है लेकिन हम लोग घबराने वाले लोग नहीं आज देश में जिस हिसाब से हेमंत सुरेंजी को और अर्विन के जिवाल को गिरफतार करने का काम इन बीजेपी के लोगों ने किया है तो उनको हम बता दे के इनके गीदर भब की से हम लोग दरने वाले रही हैं हम लोग संगर् लग रहे हैं कंस राज आप लोग ने देखा होगा जब जब कंस को किसी से तकलीफ होती थी दर लगता था तब तब जेल में लोगों को बंद कर दिया जाता था लेकिन जेल जाने से यहां कोई डरने वाला नहीं है कितने लोगों को जेल भेजोगे लेकिन जब जनता जब आप देगी जब वोट का चोट दीजिएगा तो मौदी जी हाथ मनने का काम करेंगे सब्ता से बेदखल हो जाएंगे इसलिए यह अपनी ताकत को पहचानिएगा सब लोग चुनाओं के समय आप सब लोग बोल किजिएगा वोट दीजिएगा लोगों को भी वोट दिलाने का क प्राम किजिएगा वी जट बोलने वाले लोग यह लोग यूडिया को भी चीनी बना देते हैं यह लोग और को भी मत किजिएगा आश्मत किजेगा मोधी जी कहते हैं कि उनका गैरंटी मजबूत गैरंटी है गैरंटी की बात करते हैं हम बोलते हैं मोधी जी की गैरंटी वैसे ही गैरंटी है जैसे चाइनीज माल होता है दो चाहर बार इस्तवाल करोगे और वो गैरन्टी जो है खतब हो जाता है तूट जाता है खड़ाब हो जाता है तो जब तक चुनाओ है तब तक ही मोदी जी की गैरन्टी है बाकी कुछ रही दो करोर रोजगार का क्या हुआ 15-15 लाक रुपे का क्या हुआ यह जवाब नहीं देने वाले लेकिन हमेशा जो है प्रोपगेंडा चलाने का काम करते हैं और लोगों को भटकाने का काम करते हैं इसलिए आप सब लोगों को सौधान रहना पड़ेगा इनके जूट पे आप लोग विश्वास मत किजेगा और ह आज महामहीम राश्पती जी अडवानी जी को भाड़ तरट्र दे करके सम्मानित कर रही थी मोधी जी अडवानी जी के बगल में बैठे हुए हैं राश्पती खड़ा हो करके सम्मानित कर रही हैं लेकिन मोधी जी खड़ा भी नहीं हुए राश्पती क्यों सम्मान में श्वीर देखी कि राश्टपती पीछे-पीछे चल रही है मोदी जी आगे-आगे चल रहे हैं यह हम आप सब लोगों को बताना चाहते हैं कि इनका सन्विधान पर कोई विश्वास नहीं है यह लोग नागफुरिया कानून को लागू करना चाहते हैं आरेसेस के अजंडे को लागू करना चाहते हैं इसलिए जादा कुछ ना कहते हुए एक आंक्रा हम जरूर बताना चाहेंगे देश में इंटरनाशनल लेबर और्गनाजेशन ने सर्वे किया है उसमें आंक्रे हैं कि आज देश में बेरुजगारों में से 83 फीसदी युवा है परेल के युवां मे बेरुजगारी लगबग 65 फीसदी है ग्रामी चेतरों में सिर्फ 17 सारे सत्रा पर्टिशद युवाओं के पास ही काम है यादि भारत की आत्मा गाहों में बेरासी फीसदी युवा आज बेरुजगार है और मोदी जी इसके बारे में कोई काम नहीं किया आप एक बार विश जवानों को हम लोग नौकरी देने का काम करेंगे बेरुजगारी को दूर करेंगे और जाते जाते बहुत सारे नेताओं को बोलना है लेकिन एक अंत हम करेंगे एक गाने के साथ और आप लोगों ने गोविंदा का फिल्म का एक गारा सुना होगा कि तुम तो धोके बाज ह वादा करके भूल जाते हो रोज रोज मोदी जी तुम ऐसा करोगे रोज रोज मोदी जी तुम ऐसा करोगे जनत जो रूट गई तो हाथ मलोगे अरे तुम तो गो के बाज हो वादा करके भाग जाते हो तो आप सब लोग गो को बहुत बहुत धन्यवाद